हेलो दोस्तों, दिस इस चंदन साड़गाओकर और दोस्तों, आज के वीडियों में बात करेंगे कि कल, यानि 15 और 16 डिसेंबर को IBPS कलग प्रिलिम में क्या क्विशन्स आने वाले हैं क्या उनका पैटर्न होगा, क्या चेंजर्स हो सकते हैं और में चीज़ आपको प्लानिंग कैसे कामी है तो चलिए दोस्तों, बिना वखजाए कि इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों, सबसे पहले में सेक्शन में बात करूँगा सबसे पहले बात करते हैं इंग्लिश के बारे में जब सबसे पहले समझो कि इंग्लिश कितने माक्स के लिए 30 माक्स के लिए तो इंग्लिश में देखो आरसी रडिंग कॉंबनेशन एक कंफर्म रहेगा कोई नहीं के एक पैसे रहेगा दूसरी चीज़ एर्रस सेंटेंस एर्रस देन फिलर्स फिलर्स मतलब फिल इन ब्लैंक एक सिंगल फिलर और सेंटेंस या फिर फ्रेस्ट रहेंगे ठीक है इसके अलावा जो नया पेटर इंट्रूस हुआ है मैं कहने का पॉइंट कि आप इन पर जादा डिपेंड रहों देखो आप मैंसे सारा सिलाय बस हो गया सिप्लोस ट्रेस बचा हुआ है तो वह नहीं करना है क्या नहीं ऐसा नहीं करना है लेकिन देखो जो पेपर चल रहा है जो आट और नो डिसमबर को उसके हिसाब से कि आप इन चप्टर पर डिपेंड जो आर्सी में मानता हूं कि वह पढ़ना थोड़ा मुश्किल हो का लेकिन आप सिमिलर आप पोजिट वर्ट सिप निकाल कि वह चार मांख लेकर जाओ अगर उस तरीके से सब्सक्राइब आया तो और अगर मान लो आर्सी में अगर वह सि सबसे बड़ा चैप्टर जो आप जानते हो आपने में पड़े हैं कि आट और नौ को क्या हुआ पजल और सिटिंग अरेंजमेंट यह 20-25 मांख को आएंगे ही आएंगे कंफर्म आने वाले हैं ठीक है 20-25 या 20-22 अराउंड इतने रहें तीन चार पजल तो आई रहें वह र कि एक ही पजल में कहूंगा जो प्राइवरेटी बीसिप से थोड़ा बाद में करना क्योंकि अगर मानला कि सारे क्वेश्चन्स हो रहें 20 मिनिट के अंदर बॉक्स पजल का लेवल वो लोग चेंज कर सकते हैं कि निए वो डिपेंट रहेगा यह बॉक्स लेवल में प्रॉ यह सब जो है ना लीनियर राइंग में वाले बजल के सेवन पीपल सिटिंग इन औरो फेसिंग नौर्थ एंडे हैव सम डिलाइक डिफरेंट कलर्स ऐसा वाला करो या फिर छे फेसिंग नौट शे पेसिंग साउथ वह वाला पैला मैंडब करो फ्लोवर आया वो करो मंद व चुकाओं के वह सिचुएशन में धिंकिंग कैसे होता है तो कई ना कि प्रायोरीटी बेसिस पे आपको स्किप करना पड़ेगा कहने का पॉइंट के बता है ऐसे को हाथ लगाओ जो को सबसे पहले आते है उसमें देखो आपको जाके यह नहीं बताना है कि मैं इतना स्कॉल नेटली आएगा जिसमें अल्फानिमरिक से रहेंगे कि हाव में वावल सार दिया इस पर आपको शेंगे लिए वह आज का में आएंप टॉपिक्स का मेरा प्लान था मैं वह डिसकुस कर रहा हूं सारी जिसकुसरों तो वह तो आनलेसिस हो जाएगा तो इन पर आप डिपें कि यह आपने मॉक्ते से सौल कि बहुत इजी लेवल के तो इजी लेवल में क्या है दोस्तों बता है आप भी करोगे आप जैसे सौल और करेंगे लेकिन कौन कितने बदल करेगा क्यों कि कट आफ में फरक करेगा इसलिए बोता हूं रिज्डिंग को लाइक स्वीड़ी समद जितना खा सकते हो उतना खा लो जितना कमा सकते हो मास कमा लो ताकि दूसरे सेक्शन पर बड़न थोड़ा कम आए ठीक है तो यह ता रिज्डिंग के बार में अब मुझे लास सेक्शन के वह मैस मैस में तो बेसिक फंड है सीरीज आएगा मैं दोनों चीदे के ओपन रहता ह तो आने ही वाला है तैन इसलिए गहरा हूं अगर कोड़ेटिक उन्होंने निकाल दिया ठीक है तो वह इसके पाच में वहां कमःप करेंगे अगर नहीं दिया तो वह कॉड़ेटिक वह से देंगे मेरे इससे कॉड़ेटिक आए तो बैठा रहे क्योंकि बहुत इजी लेव अब दो को इन सबको मिला के ना मिनिममम इनके काउंट करो डिया में 5 पकड़ता हूं सिरीज 5 पकड़ता हूं सिंप्लिफिकेशन 10 पकड़ता हूं और कॉड़ेटिक नहीं है तो डिया 10 यह 25 मां लगबग 25 मां आपकी जेब में जाने ही चाहिए और इनको ही प्राइडिक र यह नहीं कहता है यह डिफिकल्ट है लेकिन आप अलग अलग आपको दिमाग लगाना पड़ता इसके इसले कहता हूं इन चैप्टर्स पर जब जाओगे आप यह पाच-पाच मांक्स के यह बलक है आपका दिमाग लगा रहेगा सीरीज चलोए सीरीज चलोए तो पांच मैं खुद ऐसे करता हूं इसके मेरे सारे प्रेलिम स्क्राइब सारे मैस में मुझे मिलती है इनी पर फोकस करको हेल्प करेगा और सबसे जरुरी चीज आप जब सेक्शन वाइज जाओगे तो कहीं ना करी थोड़ा प्रेशर गिरेगा एक अधर सिशन थोड़ा प्रेशर ग कि 32 मिले 33 मिले ऐसे मैंने किये हुए है तो मोराल मत करना कटाफ आना अभी बाकी है पहले आप जीजान से अटेम्ट तो दो अटेम्ट पूरा दो दिल से एक घंड़ा जॉब बेट होगे वह करोगे तो आपके लिए बहुत बेटर होगा यह होगा दोस्तों अभी इंग्लि कोई देर रहा तक नाइट मत मारना कोई सुबह एक तम चार बजे उटके मत बैठ जाना सिर्फ आपका अगर आट बजेगा स्लॉट है या सवाट का स्लॉट है जो भी आपका टाइमिंग है तो जल्दी निकलना ठीक है और दोस्तों ये था प्रिलिम्स के लिए अगर आप जाना जा रहे हो तो इसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाया हुआ जिसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिशन में देख चुकी है तो दोस्तों विश्यू आल बेस फॉदर एक्जाम कोई सवाल पूछना होगा आप कमेंड बॉक्स में पूछ सकते हैं वीडियो देकने के शुक्रिया